नमस्कार, आपका स्वागत है Study with JR में। आज के इस video में हम लोक प्रशासन की unit 2 का part 6 देखेंगे। इससे पहले लोक प्रशासन की unit 2 के part 1, part 2, part 3 और part 4 और part 5 Upload किए जा चुके हैं। यदि आपने अभी तक ये पार्ट्स नहीं देखे हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में link दे रखा है, आप वहां से unit 2 के सारे पार्ट्स देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे मैं जो भी video Upload करती हूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं unit 2 का part 6। संगठन के प्रकार कितने प्रकार हैं? औपचारिक संगठन और अनौपचारिक संगठन, दो प्रकार हैं संगठन के। ये हमने बात कर ली थी पिछले video में और औपचारिक संगठन को हमने डिटेल से पढ़ भी लिया था। unit 2 के part 2 में आपको मिल जाएगा औपचारिक संगठन। आज हम बात कर रहे हैं अनौपचारिक संगठन की। अनौपचारिक संगठन किसे कहते हैं? अनौपचारिक संगठन मानवीय अंतःक्रियाओं का वह समूह जो लंबे समय तक साथ रहने के कारण स्वाभाविक रूप से स्थापित हो जाता है। अनौपचारिक संगठन क्या है? मानवीय अंतःक्रियाओं का वह समूह है जो लंबे समय तक साथ रहने के कारण स्वाभाविक रूप से स्थापित हो जाता है। या फिर ये कह सकते हैं कि स्वयं की आवश्यकता की पूर्ति के लिए जब किसी संगठन का गठन किया जाता है तो ऐसे संगठन को अनौपचारिक संगठन कहा जाता है। स्वयं की आवश्यकता की पूर्ति के लिए, जब हमें खुद की आवश्यकता होती है, स्वयं की आवश्यकता की पूर्ति के लिए जब किसी संगठन का हम गठन करते हैं तो ऐसे संगठन को क्या कहते हैं? अनौपचारिक संगठन कहते हैं। इस प्रकार के संगठनों की कोई नियमावली नहीं होती है। ये संगठन कभी भी स्वतंत्र रूप से गठित नहीं होते हैं। इनको गठित होने के लिए एक सदैव औपचारिक संगठन की आवश्यकता होती है। इस कारण से ये औपचारिक संगठन की परछाई कहलाते हैं। अनौपचारिक संगठन को कई नामों से पुकारा जाता है, जैसे कि कॉलेजियल, प्रतियोगी, प्राकृतिक, आंगिक, खुला मॉडल इत्यादि। ये कई नाम हैं जिन जो अनौपचारिक संगठनों को इन नामों से भी पुकारा जाता है। अनौपचारिक संगठन की परिभाषा। अब बात करते हैं अनौपचारिक संगठन की परिभाषा के बारे में। तो सबसे पहले परिभाषा है हर्बर्ट साइमन। हर्बर्ट साइमन के अनुसार अनौपचारिक संगठन से तात्पर्य उन अंतर्वैयक्तिक संबंधों से है जो संगठन के निर्णयों को प्रभावित करते हैं, जिनका उल्लेख औपचारिक योजना में होने से रह गया है या फिर उसके भाग के रूप में नहीं है। ये कौन कह रहे हैं? हर्बर्ट साइमन कह रहे हैं। नेक्स्ट जो परिभाषा है वो है एल डी वाइट के अनुसार। एल डी वाइट क्या कह रहे हैं? यह अधिक उग्र होता है। सामाजिक एवं आर्थिक अंतर, जाति या भाषा का अंतर, शिक्षा का स्तर एवं वैयक्तिक रुचियां या अरुचियां इत्यादि संगठन पर प्रभाव डालती हैं। इत्यादि क्या होते हैं? जो संगठन पर प्रभाव डालती हैं। यह न तो लिखा हुआ होता है और न ही निर्मित, बल्कि भावना प्रदान होता है। ये कौन कह रहे हैं? एल डी वाइट कह रहे हैं। नेक्स्ट परिभाषा है चेस्टर बर्नार्ड की। चेस्टर बर्नार्ड क्या कह रहे हैं? अनौपचारिक संगठन व्यक्तिगत संपर्कों तथा परस्पर क्रियाओं तथा लोगों का सामूहिक संस्था का समूह होता है।
नेक्स्ट परिभाषा है स्ट्रॉन्ग के अनुसार। स्ट्रॉन्ग क्या कह रहे हैं? अनौपचारिक संगठन वह सामाजिक ढांचा है जिसका निर्माण व्यक्तिगत आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए किया जाता है। तो इस प्रकार से कहा जा सकता है कि व्यक्ति अपनी सामाजिक आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए अनौपचारिक संगठन का गठन करता है। इसके अलावा अनौपचारिक संगठन व्यक्ति की संरचनात्मक कला कौशल की अभिव्यक्ति को उजागर करता है। अब देखते हैं अनौपचारिक संगठन की विशेषताएं। अनौपचारिक संगठन की कौन-कौन सी विशेषताएं? तो सबसे पहले नंबर पे है स्वतः निर्मित। ये जो होता है ये स्वतः निर्मित होता है। दूसरे नंबर पे है समान समानताएं होती हैं अनौपचारिक संगठन में। तीसरा है संगठन में प्रतिष्ठा का निर्धारण व्यक्तिगत व्यवहारिक कार्य कुशलता एवं प्रतिष्ठा द्वारा होता है। फोर्थ नंबर पे है लक्ष्यों पर जोर। अनौपचारिक संगठन में क्या होता है कि लक्ष्यों पर जोर दिया जाता है। फिफ्थ नंबर पे संगठन की लचीली संरचना। अनौपचारिक संगठन की जो संरचना है वो कैसी होती है? लचीली होती है। सिक्स्थ नंबर पे है संगठनीय ज्ञान प्रत्येक स्तर पर। तो उसमें क्या होता है कि जो संगठनीय ज्ञान है वो प्रत्येक स्तर पर होता है। सेवन्थ नंबर पे है संगठनीय क्रियाएं एवं प्रतिक्रियाएं परामर्श के रूप में होती हैं। अब देखते हैं अनौपचारिक संगठन के लाभ। इसके लाभ क्या-क्या हैं अनौपचारिक संगठन के? तो अनौपचारिक संगठन मनोरंजन, विचार विमर्श एवं भाव मुक्ति का साधन है। अनौपचारिक संगठन क्या है? मनोरंजन, विचार विमर्श, भाव मुक्ति का साधन है। दूसरे नंबर पे आवश्यकता पूर्ति। इससे क्या होता है? कार्मिकों की सुरक्षा, अपनत्व, संतुष्टि, साहचर्य की स्वाभाविक व मानवीय आवश्यकता पूरी हो जाती है। तो इससे क्या होता है? आवश्यकता पूर्ति भी होती है। थर्ड नंबर पे है कार्य में सहायता। क्या होता है कि औपचारिक संगठन के कार्य में सहायता मिलती है क्योंकि परस्पर जो विचार तथा अनुभव के आधार पर क्या आता है, कार्यों में सरलता आ जाती है। नेक्स्ट है सहजता। तो इसके द्वारा क्या होता है, औपचारिक संगठन में कार्यरत कठोरता, जटिलता, नियमबद्धता में क्या आ जाती है, सहजता आ जाती है। नेक्स्ट है संबल प्रदान। तो औपचारिक संगठन में कार्यरत कार्मिकों की आ, संकट की स्थिति में संबल और ढाढ़स प्रदान करता है कौन, अनौपचारिक संगठन। तो ये तो होगा अनौपचारिक संगठन के लाभ। अब बात करते हैं अनौपचारिक संगठन की हानियों के बारे में। तो इसकी क्या क्या हानियां हैं? तो फर्स्ट नंबर पे है गलत व भ्रामक अफवाह। तो जो अनौपचारिक संगठन है इसमें क्या होता है कि रचना का आदान प्रदान बहुत शीघ्रता से होता है, जिसके कारण गलत, अधूरी व भ्रामक अफवाहों का जन्म होता है, जो औपचारिक संगठन में बाधा उत्पन्न करते हैं। दूसरे नंबर पे है सुधारात्मक प्रक्रिया व परिवर्तन का विरोध। और अनौपचारिक संगठन में क्या होता है कि यह संगठन क्या करता है, सुधारात्मक प्रक्रियाओं तथा परिवर्तन का विरोध करता है, जिससे औपचारिक संगठन संगठन में जटिलता आ जाती है। थर्ड नंबर पे अस्थायी व अल्पायु। ये संगठन क्या है, अस्थायी व अल्पायु होते हैं, मतलब स्थायी नहीं होते हैं, अस्थायी होते हैं और अल्प आयु होते हैं, जिसके कारण जिम्मेदारी पूर्ण नीतियों को उनको नहीं सौंपा जा सकता। इस, इसकी सबसे बड़ी हानि क्या है कि जो जिम्मेदार पूर्ण नीति होती है वो हम इसको नहीं सौंप सकते अनौपचारिक संगठन को। क्यों? क्योंकि ये अस्थायी होता है और अल्पायु होता है। फोर्थ नंबर पे है कार्य में बाधा। तो कई बार औपचारिक व अनौपचारिक संगठनों में मतभेद होने के कारण कार्यों में बाधाएं उत्पन्न हो जाती हैं। तो ये इसकी हो गई हानियाँ। अब देखते हैं अनौपचारिक संगठन संबंधित दृष्टिकोण या विभिन्न विचारधाराएं। तो अनौपचारिक संगठन से संबंधित तीन विचारधाराएं हैं, महत्वपूर्ण हैं। कौन-कौन सी हैं? मानव संबंध विचारधारा, दूसरा है संगठनीय विकास, तीसरा है परिवेशीय विचारधारा। तो इन तीनों विचारधाराओं को हम नेक्स्ट video में पढ़ेंगे। तो इस video में इतना ही। अगर video अच्छी लगी हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।